छोले तो आपने बहुत बार आप अपने तरीके से बनाए होंगे। एक बार इस तरीके से छोले की रेसिपी बनाकर देखें, आपके छोले बहुत ही टेस्टी मज़ेदार बनेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए आज की चटपटी छोले बनाना शुरू करते हैं। तो हमें रात भर भीगे हुए चने लेने हैं, यानी कि काबली चने, सफ़ेद वाले चने। तो काबली चने को अच्छे से धोकर प्रेशर कुकर में डालेंगे और यहाँ पर दो कप पानी डाल देंगे। एक छोटी सी पोटली जो मैंने चाय पत्ती डालकर बनाया है, ये मैंने छोटी सी कपड़े में आधा चम्मच चाय पत्ती डाल दी है। आधा चम्मच ही लिए हैं, उससे ज़्यादा नहीं। और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने से हमारे छोले बहुत जल्दी पक जाते हैं। अब हमें कुकर का ढक्कन लगाकर चार से पाँच सीटी बजानी है ताकि हमारे छोले अच्छे से पक जाएँ। पेन में सबसे पहले तेल गरम कर लेंगे। तो यहाँ पर हम तीन चम्मच सरसों का तेल गरम कर लेंगे। तेल हमारा गरम हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो तेज़पत्ता और कुछ खड़े मसाले, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, चक्री फूल, दालचीनी के टुकड़े, लौंग। कुछ सेकंड इसे पकने देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज का पेस्ट। यहाँ पर प्याज बारीक काट कर भी आप ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स करें। प्याज को हमें हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करना है। जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक इसके मसाले तैयार कर लेते हैं। तो एक बोल में डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बना लेना है। तो इधर प्याज को हमने चार से पाँच मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम मिलाएंगे एक चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच अदरक का पेस्ट। इसे भी अच्छे से मिक्स कर दें और एक मिनट तक इसे हम भून लेंगे। अब यहाँ पर मसाला वाला पेस्ट डालेंगे। इस तरह से बनाने से जो मसाला होता है बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ही स्मूथ और खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। अच्छे से आप इसे चला दें, लगातार इसे चलाते रहेंगे। अब इसमें एक टमाटर का पेस्ट डालेंगे। आप यहाँ टमाटर का पेस्ट ही डालिएगा, इससे छोले की ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनती है। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद फिर इसमें कसूरी मेथी, आधा चम्मच नमक डालेंगे। तो छोले को उबालते समय भी नमक हमने डाला था, तो यहाँ पर कम ही डालना है नमक। एक चम्मच आमचूर का पाउडर डालेंगे और मसालों को अच्छे से भूनेंगे।
तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसालों को अच्छे से भूनेंगे। तो सूखे मसाले जब तक अच्छे से भून नहीं जाते हैं, इसे हम ढक देंगे और तेल जब तक मसालों के साइड से दिखने ना लगे, तब तक आप भून लें। चार से पाँच मिनट लगेंगे मसालों को भूनने में। आप देख सकते हैं मसाला हमारा भून रहा है। फिर ढक्कन को हटाकर दो से तीन मिनट और भून लेंगे ताकि मसाले बहुत अच्छे से पक जाए। तो मसाला को मैंने बहुत अच्छे से भून लिया है। बहुत गाढ़ा हो गया है मसाला। अब इसमें हम डाल देते हैं छोले, बॉयल किए हुए छोले। छोले आप इसमें पूरा डाल दें और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फिर से ढक्कन लगा देते हैं। तो यहाँ पर हमारे छोले रेडी हो गए हैं। तो इसे और ज़्यादा सुपर टेस्टी बनाने के लिए एक चम्मच घी गरम करके दो हरी मिर्च फ्राई कर लेंगे और छोले में डाल देंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो हमारे छोले बहुत ही रसीले से तैयार हो गए हैं। बहुत अलग टेस्ट इनका आता है। इस तरीके से हमने बनाया है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत अलग लगेगा खाने में और बहुत मज़ा आएगा। अगर आज की रेसिपी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं और नई रेसिपी के साथ।